कि है यह लो दोस्तों स्वागर आप सक्का मेरे ये ये टीप चैनल सच इन एज जी नहां पर दोस्तों जैसे कि आपको मैंने लास्ट वीडियो में बता दिया है कि विसल ब्लोवर यानि विसल ब्लोवर क्या कौन होता है और इसके इलावा आपको इसके फीचर्स और साथ में किया थे वो समझा दिये थे आज हम इसके आगे बढ़ेंगे और अगला हमारा टॉपिक आएगा that is motive of whistleblowing किया है justifiable whistleblowing किसे कहते हैं और इसमें unjustified whistleblowing किसे कहते हैं तो आज का यह हमारा टॉपिक हो जाएगा तो अगर आपको दोस्तों इसके नोट्स चाहिए वो तो आपको यहां जाएंगे इसके इलावा कोई और भी नोट्स लेने हैं किसी भी कमर सब्जेक्स से related आप मेरे telegram channel से ले सकते हैं link आपको इस channel का description box में दे दिया गया है अब दोस्तों हम सबसे पहले बात करेंगे आज वो आपके सामने है कि whistle blowing का motive क्या है यानि जब भी whistle blow की जाती है उसके पीछे कोई purpose होता है और वो purpose क्या है number one आपके सामने लिखा है to enforce ethical conduct कोई ethical conduct करने के लिए यानि suppose करो कोई ऐसा गलत काम हुआ है जिससे आपके rules and regulations affected हुए है तो उन rules and regulations को खतम करने के लिए या अपने organization में जो ethical conditions है उसे बनाए रखने के लिए आप क्या करते हो whistle blow करते हो तो whistle blow का सबसे पहला कारण होता है कि आपने अपने organization को ethical way में चलाने की कोशिश रखी हुई है ठीक है so second आपके सामने है to highlight the dangers कहीं पर आपको लगता है कि खत्रा आने वाला है या आ चुका है या अभी बस्त मतलबा कहलो कि आपको नजर आ चुका है यानि कोई ऐसा reason जिसके कारण आपको danger हो सकता है यानि आपका खत्रा आपके सामने आ सकता है तो उस चीज से बचने के लिए भी आप क्या करते हो सबसे पहले विसर ब्लो करने की कोशिश में होते हो कि आप उसी समय विसर ब्लो कर देते हो कि ये खत्रा हमारे आगे आ सकता है या ये हमारे लिए एक खत्रा बन के चीज आई हुई है तो इसे देखा जाए ठीक है थर्ड आपके सामने है to highlight threat to public जब भी public को हमने सही से deal करना होता है तो हम public को सही information देने की कोशिश में होते हैं तो कई बार whistleblow भी हम कर देते हैं तो whistleblow क्यों करते हैं कि highlight the threat कि public को ये बता देना कि एक डर है यानि एक threat है कि कुछ गलत हो रहा है यानि public को बताना कि कुछ गलत चल रहा है यहां पे उसके बारे में भी information कौन देता है या उसके लिए भी हम क्या करते हैं whistleblow करते हैं कई बार यानि whistleblow का कारण क्या होता है कि public को एक threat के बारे में highlight कर देना कि आगे एक डर है आगे एक डेंजर है आगे कुछ ना कुछ गलत हो रहा है तो उसके लिए आप देखो फिर आता है to motivate toward morality देखो जी morality का मतलब होता है संदेशा देना यानि एक तरीके का मैसे देना तो आप क्या करते हो विसब लो देकर गलत चीजों को खतम करेके एक morality create करते ह हो ताकि हर काम morality में किया जाए हर काम से किसी ना किसी को कुछ फाइदा हो नुकसान कोई भी ना हो ठीक है तो this is the motives यह जो हमने किये चार यह हो गए हमारे motives एक छोटा सा topic आपके सामने अब लिखा आया है कि who should judge the whistleblower कौन जज़ करेगा whistleblowing को whistleblowing को मतलब आप देख सकते हो कि whistleblowing को कौन कौन कर सकता है या सीरी सी बात कहूं तो कौन judge करेगा तो judge करने वाला number one होता है whistleblower number two होता है government और number three होती है third party देरा था three persons जो इस चीज़ों को करते हैं या जो इन चीज़ों को judge करने में मदद करते हैं अब यह judgeable यानि judgeable दा मतलब क्या है यहां पे कि क्या यह justified है जो whistleblowing की गई है वो कब कब justifyable मानी जाएगी उसके पीछे कौन कौन से reasons आपके सामने होने चाहिए वो अब हम पढ़ेंगे तो आपके सामने लिखा है कि is the whistleblowing morally justified क्या whistleblowing morally justified है के नहीं है तो उसके लिए आपका answer क्या होगा when whistleblowing is based on an appropriate motive और utmost good faith जब कोई whistleblowing किसी purpose के लिए और वो purpose है किसी utmost good faith को बनाने के ल लो कोई आप appropriate motive के पीछे ये whistleblowing कर रहे हूँ या whistleblowing के पीछे कोई सही कारण है उसके regarding whistleblowing क्या मानी जाएगी that is justified मानी जाएगी पहला reason अगर यह हुआ तो justifiable है whistleblowing second आता है when the whistleblower has exhausted all the internal channels जब whistleblower ने देखा कि कोई ना कोई internal channels को जान मतलब सारे internal channels को एक बाद देख लिया या सारे organization के और नजर मारी और अगर उसके बाद उसे कुछ मतलब सीजी सी बात है पूरे organization को देखने के बाद पूरे internal channels को देखने के बाद ही अगर whistleblowing की गई है तब वो चीज जस्टीफेबल है यानि एक आदे पहलो को देखकर अगर आप कोई whistleblowing कर रहे हो तो वो चीज नहीं मानी जाएगी तो पूरी चीजों को जान पशान को आप कहलो के internal channels को पूरा अच्छे तरीके से देखने के बाद ही whistleblowing justifiable मानी जाएगी फिर आता है when the whistleblower believes regarding the inappropriate conduct is based on reasonable evidence जब एक whistleblower के पास आप कह लीजिए एक evidence है यानि एक real proof है कि ये चीज हुई है यानि ये गलत हो रहा है इसलिए मैंने whistleblowing की थी तो whistleblowing करने की पीछे अगर आपके पास evidence है proof है तो वो whistleblowing justifiable मानी जाएगी after checking the proof ठीक है when the whistleblower's action has some chance of exposing or avoiding the moral violation जब आपको लगता है कि हाँ ये कहीं ना कहीं जो चीज हो रही है इससे कुछ morally affected हो सकता है या इससे कुछ गलत हो रहा है या हो सकता है तो उस चीज को रोकने के लिए अगर whistleblowing की गई है या आपको लगता है कि इससे आने वाला खत्रा बहुत बड़ा ह तो उस चीज को रोकने के लिए अगर whistleblowing की गई है तो वो whistleblowing भी क्या है justified मानी गई है ठीक है तो ये आपके सामने कुछ reasons थे चार reasons थे जिसके कारण आप whistleblowing को क्या मान सकते हो justified मान सकते हो अब आपके सामने लिखे आएंगे कि ऐसे कौन से reason है जिनके कारण जो whistleblowing है उसे आप justified भी मान सकते हो यानि वो सही नहीं मानी जाएगी तो ऐसे कौन से reason हो सकते हैं number one given vessel blowing morally justified breach of trust number one क्या है breach of trust when the discloses amount to breach of trust on a part of person makes the disclosure मतलब क्या है कि जब आप जान बूझ कर किसी का trust तोरना चाह रहे हो या breach करना चाह रहे हो उसके लिए अगर vessel blowing की गई है यानि vessel blowing का मतलब भी क्या है कि गलत हुई चीजों को रोकना लेकिन अगर कुछ गलत हुआ नहीं है लेकिन आप जान बूझ कर उससे गलत करके किसी का trust breach करने की कोशिश में हो तो वो vessel blowing क्या है unjustified मानी जाएगी ठीक है फिर आता है internal channels not use उसका उल्टा कर दो जो मैंने पीछे पढ़ाया कि अगर आपने internal channels का अच्छे से इस्तिमाल नहीं किया सारे organization को अच्छे से नहीं देखा या फिर आपने सिरफ एक चीज़ की और नजर मार कर ही आपने action ले लिया whistle blowing कर दी तो वो whistle blowing भी सही नहीं मानी जाएगी अगर जब तक आप पूरे internal channels को use करके उसकी हर पहलो को देख नहीं लेते ठीक है थर्ड आता है आपके सामने insufficient evidence कहीं पे आपको लगता है कि आपके पास सही evidence नहीं है या whistle blowing अगर की गई है without any evidence या फिर आपके पास evidence है और वो inappropriate है तो वहाँ पे भी जो whistle blowing है वो क्या है that is unjustified money जाएगी ठीक है फिर आता है little chances of success अब यह little chances of success का मतलब क्या है कि आपके पास वहाँ पे मतलब whistle blowing का आपने जान बुच के इसलिए मतलब whistle blowing जब इस purpose के लिए की गई हो जहाँ पे success ही नहीं है या फिर आप कहलो कि आपने रोका ज़रूर है उसे यानि whistle blowing is not justified in case it is certain uncertain that it will prevent the wrong मतलब हमें नहीं पता कि हम किस चीज को रोक रही है या हमें नहीं पता कि हमने अगर इस चीज को रोका है इसके पीछे क्या मकसद है यानि उस चीज के बारे में नहीं पता जो चीज को आपने अभी तक wrong ठहरा दिया है तो जो wrong गलत चीज कह दी है तो उसके पीछे reason भी चाहिए तो अगर reason valid नहीं है तो वो भी unjustified whistle blowing मानी जाएगी ठीक है जी तो these are the topics जो मैंने आज आपको समझा दिये करवा दिये और मेरे ख्याल से अगर आपको notes लेने थे वो आपके सामने थे आप note out कर सकते हो इसका pdf आपको telegram channel पर मिल जाएगा तो दोस्तो आज की वीडियो में जस्ट इतना ही है वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिलकुल मत भूलना कहीं पर प्रॉब्लम है तो नीचे दिये गए comment box में comment भी कर सकते हो तो आज की वीडियो में दोस्तो इतना ही है थेंक यू वेरी मच